हेलो अचो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Magnetic Field Strength at a Point due to a Bar Magnet तो आईए सुरू करते हैं तो जैसे मैंने याँ पर लिखा है Headline Magnetic Field Strength at a Point due to a Bar Magnet तो सबसे पहले हमें Bar Magnet के बारे में कुछ पता होना चाहिए थोड़ा Bar Magnet के बारे में इंट्रोस करवाती हैं आपको, क्या होता है? Bar Magnet तो तो देखे, जैसा की नाम से ही हम देख पा रहे हんで यह तो नाम से हम देख है कि Bar Magnet यहन कि एक Magnet होता है जिसके शेप एक Bar की तरह होती है इस तरह से यहiसे, तो यह Bar Magnet है बार मेगनेटिक के अंदर क्या होता है जैसे दो पोल होंगे एक साउथ पोल होगा और एक नोर्थ पोल होगा मान लेते हैं यह साउथ पोल है और यह नोर्थ पोल है जो मेगनेटिक जो पोल हम बनाते हैं वो बार मेगनेटिक के थोड़ा सा अंदर बनता है ऐसा निया कि इसक इसकी इंसाइड है और पॉल स्ट्रेंथ दोनों की सेम होती है माली जी इसकी पॉल स्ट्रेंथ मैं अगर एम लेता हूं तो इसकी पॉल स्ट्रेंथ भी कितनी है एम है और यह जो इधर से क्या है फिर जो बार मेगनेट है किस तरह मेगनेट है एक आर्टिफिस्यल मेगनेट है कý ने बनाए है इंपोब की बीज की डिस्ट 내it को इसे मग्यनेट बनते हैं । है करें इसके अंदर एक आपको जो चॉर्म अती है magnetic dipole moment जैसे हम electric dipole moment पढ़ते थे ऐसे यहां पर भी magnetic dipole moment होता है उसको हम capital M से लिखते हैं vector quantity होती है लिखें कैसे कोई भी एक pole लेंगे जैसे दोनों की strength से में तो कोई भी एक pole लिया into 2L तो यह था bar magnet bar magnet के बारे में देखो थोड़ा सा और होता है magnetic field lines कैसे ही इसमें जो originate होती है तर्मिनेट होती है नौर्फ pole से magnetic field lines निकलती है हर direction में और south pole पर आगे वो terminate होती है तर्मिनेट तो नहीं बोलेंगे क्योंकि जो magnetic field lines है इनका ना कोई starting point होता है ना कोई ending point होता है यह एक circles बनाती है ठीक है यहां से क्या होगा north pole में क्या होगा यहां से north pole से field ऐसे जा रही है और south pole में आके एंटर करें north pole से झाये हमें लगे वहीं जैसे north pole से field live कर रही है south pole में एंटर कर रही है और inside the bar magnetic चाया पहर चाहिए और बाहर उनकी direction कैसे हो फिल्ड की north से south ठीक है तो यह में यहां तो अभी देखिए शुरू करते हैं सबसे पहले देखिए मैं यहां पर लिखा है कि magnetic field strength at a point तो सबसे पहले तो मैं बता हैं जो क्या होती है जैसे कि मैंने यह definition लिखिया है the strength of magnetic field at any point उसको हम कैसे define करेंगे is defined as the force experienced by a hypothetical unit pole अभी मैंने इसको underline किया है hypothetical unit pole को उसके बार हम बताएंगे हमने hypothetical क्यों लिखा यहां पर वह नोर्थ में हो सकता है साथ में हो सकता है placed at that point ठीक है जैसे हम electrostatic में करते थे एक charge लिया और थोड़ी ही दूरी पर कोई दूसरा चार्ज रख दिया टेस्ट चार्ज रखते थे वहां पर हम उसको force को find करेंगे हम देखते थे जो जो लाइन होगी इसको बलें हम axial line ठीक है जो जैसे इसके along the length जो जा रही है इसको बलें axial line एक बड़ पॉइंट माली यहां पर लिए हमने पी यहां पर यहां पर लिया एक बड़ यहां पर लिया और इन पॉइंट पर हम magnetic field strength की value find करेंगे ठीक है तो देखिए सबसे पहले हम लेते है केस 1 ठीक है जब आपको पॉइंट है वो axial line पर लाए करते हैं तो magnetic field strength की value वहां पर क्या होगे ठीक है तो आईए देखिए कि find करते हैं किस तरह से find करेंगे देखिए यह एक बार मैगनेट ऐसे में बना देता हूं यह कोई बार मैगनेट है यह उसके अंदर दो पॉल है एक नोर्थ पॉल एक साउथ पॉल यह नोर्थ पॉल है मालीजी चलो बाहर लिए इसको ठीक है और देखो कोई बहुत बड़ा मैगनेट है आप उसके दो टुकडे कर दो चार कर दो सो कर दो हजार कर दो चाहिए लाग कर दो ठीक है कितना भी उसको स्मोल कर लो कितना भी उसको चोटे चोटे टुकडो में डिवाइड कर लो उसके नदर हमेशा दो पॉल रहेंगे नोर्थ पॉल औ तो जैसे नोर्फ पॉल है इन दो के बीच की डिस्टेंस जो है दो पोल्स की वह 2L है यानि की मेगनेटिक लेंद है यहां पर हमें इन 2L है और यह जो ऐसे डोटिड लाइन्स में दिखा रहा हूं यह क्या है एक्जिल लाइन यहां पर मुझे मैं पर हाइपोथेटिकल यूनिट पॉल रखा हुआ है माल जीए जिसकी स्ट्राइफ क्या है और यहां पर मैंने एक नोर्फ पॉल रख दिया यूनिट नोर्फ पॉल लेकिन हमें पता कि मोनोपोल एक्जिस नहीं करता तो इसलिए मन्ने आपर तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इसका मिड़ पॉइंट है और यहां से यह जो डिस्टेंस है इसको मैं डी माल लेता हूं इस पॉइंट तक की डिस्टेंस से डी ठीक सीज़ी पॉइंट पीपर फइंड करते हैं सबसे पहले हुम फइंड करेंगे यह जो फॉर्ट टर इंहां और इसकी भी पॉर आधिंग्या है तो साउथ पॉल की वजह से उपर फिल्ट ब्राइव यहां पर फिल्ट क्या होगी अभी देखो North Pole की वज़े से क्या होगी वहाँ पर field strength क्या होगी वह find करते हैं यहाँ पर लिखो हो है, Magnetic field strength due to North Pole North Pole की वज़े से वहाँ पर क्या होगा, Magnetic field strength की value तो देखो उसको मैं लेखता हूँ, उसको मैं लेखता हूँ B से, ठीक है तो B से लिखेंगे इसको क्या होगा, Mu naught upon 4pi, ठीक है, यह formula होदा है, Mu naught upon 4pi और देखो यहाँ पर North Pole है, उसकी pole strength क्या है, M है, into यहाँ पर P point पर जो मैंने मोनोपोल लिया है, उसकी strength क्या है, 1 लिया है, तो उसको लिखो 1 divided by separation कितनी है, देखो, यहाँ से लेकर यहाँ तक यह separation, यह पूरी D है, तो D में से L माइनिस कर दूँआ, ठीक है, यह L है, यह पूरी D है, तो D में से L माइनिस कर दूँआ, D माइनिस L, ठीक है, तो यह होगे इसकी दुनों की बीच की separation, दो पूल की बीच की separation होगी, और उसका करना में square, ठीक है, तो यह हमने B find के लिया, direction क्या होगे इसकी, along, along, अब देखो, यह नोर्थ पूल है, और यह यहां पर भी एक नोर्थ पूल लुक है, तो दो जैसे आपको पता है, लाइक पूल रिपैल इच अधर और अनलाइक पूल अट्रैक्ट इच अधर, तो यहां पर क्या है, तो यह लाइक पूल है, तो अगर रिपैल करेंगे, यहां पर जो फोर्स लगे हो, अवे लगया है, यह नोर्थ पूल से इसको दूर धोके लगया है, तो जैसे यह होगा, इसको मैं लिखूँगा, अलों एन पी, एन पी की तरफ होगा, तो यह मैंने बी फाइंड कर लिए यहां पर, ऐसे फिर साउफ पूल की वज़े से मैं है, और उसकी जो है, हमने यहां पर जो मोन पूल का उसकी 1 है, और देखो, सप्रेशन की तिनी है, डी तो यह है, और यह जूट जाएगी इसमें, ठीक है, तो दी प्लस एल, और इसका करेंगे स्क्वेर, ठीक है, और यह होगा, यह होगा अलोंग, पूल की वज़े से फ नेट फिल्ड देखी, क्या होगा, बज़े से इसमा और पर देखो, फिल्ड तो यह होगा, पूइओ, पी पोइट पर एक तो बी, दो बी की डारेशन तो यह है, इढ़े, बेहुआ, ठीक है, बहुआं यह तो है आपका B और जो B' है उसकी direction यह ऐसे है यह है B' ठीक है तो यहाँ पर जो net field होगा वो क्या होगा दोनों का vector sum होगा उसको मैं लिख रहता हूं B1 से ठीक है माले जो इसको कैसे लिखता हूं B1 से तो B1 क्या होगा बी प्लस B' होगा लेकिन देखो आपको पता है कि vector addition के अंदर इस तरह से addition कि इसका कर सकते हैं जिनकी direction सेंव हो यहाँ पर direction सेंव नहीं है तो इसलिए कैसे लिखो है मैं इसको बी प्लस माइनस बी डैस ठीक है यहाँ पर देखो बी की value क्या है यह है और बी डैस की value यह है ठीक है इसको लिखो कि बी की value मैं लिख रहा हूं इदर मू नोट अपान 4πい mD by d minus l whole square minus यहाँ पर हो गाँ मू नोट अपान 4πi mD by d plus l और इसका whole square ठीक है तो यह क्या हो जाए फिर यह आपर देखो जो common है उसको जो यह जो ट्रम है दुनों में इसको common ले लेंगे तो यह हो जाए मूनोट अपॉन फॉर पाई स्केर मानेस अपॉर श्केर पॉरे का होल स्केर एधर क्रोस मेंल किनेगे इधर यह जो हैगा देखो ज here में D प्लस L पूरे का स्केर माइनस D माइनस L इस पूरे का स्केर ठीक है तो यह क्या है फिर रिजल्ट अपका रिजल्ट जो होगा वह वह गा मिनोट अपन 4 पाई एम ठीक है और यह हो देखो इसका स्केर करेंगे s² b² plus 2ab, यानिका, इधर से आएगा, 2dl –, s² b² minus 2ab तो वो तो cancel हो जाएंगे, s² plus b² जो इसमें याता, इसमें भी ऐसे cancel हो जाएंगे, क्या बचाए गए इसमें, –2dl और बाहर नाजिए पलस का, 2dl, यानिका, कितना जाए, 4 times, 4DL और डिवाइड में है D square minus L square और इस पूरे का whole square ठीक है तो यह आगे आपके बस B1 ठीक है, net जो फिर दाया ठीक है, direction किदर होगा इसकी along N P, ठीक है क्योंग यह जो force है यह dominate करना है तो along N P, ठीक है तो यह तो हमने find कर लिया है अब हम find करेंगे, equatorial line पर ठीक है, equatorial line पर क्या होगा ठीक है, equatorial line है equatorial line पर point P मैं हमाले जी यहाँ पर लेता हूँ ठीक है, equatorial line क्या होती है इसको bisect करेगी, दो बराबर भागों बंढ़ेगी perpendicular होगी इस पर ठीक है, यह जो pole है यहाँ से इस तरह से distance यह लेंगे, ऐसी यहाँ से distance होगी इस pole से यह होगी यह 2L है तो यह L होगा यह L होगा, ठीक है और ठीक है, यह होगी आपकी length और यह क्या होजागी फिर इसको अगर मैं माले ता हूँ D, ठीक है, यहाँ से पी से यह O है, तो O P की जो length है मैं मैं अगया है तो यह लेंद क्या जागी यह बाइं पाइथापोरस करें से लेंशेह की अगया है अगया है अभी यह देखो वित आप यह यह रखा है यह नोग इसमें इसमें इदर होगी और यहां पर साथ पूल नोर्थ एक प्रकर प्रेक्षिकर यह नहीं सेखनेटीटा के पडिकर लाइन खाले यह कहलेंं की का कि अधन्य तो ऑड यह एंगल यह आपर बन रहा है कर दो यह एarts है तो को यह जुड़因 entrust जो खोल अधन्य पर मैंगनेर क्रिंध और भी्備 स्ट्रेंफ का होगी गल्हीत गुम्हेस देड़ औरे में की मैं नौर्थ पोल यंद कराद मेझा किते हैं इस जवाए फर्मुलां लगए में गभी सिसकर थी से यह जो है यह आपका बी है इसको माले था हम बी डैस ठीक है तो बी क्या होगा बी जो होगा वह आपका इसको मैंने लिखा बी डैस से वह जग आपका म्यू नोट अपॉन फॉर पाई पॉल श्रेंथ एम है और इसकी पॉल श्रेंथ 1 है लिखने की जुरूत नहीं है डिवाइड में आ जागी सेपरेशन डी स्केर प्लस एल स्केर और इसको पूरे का स्केर गरें तो स्केर रूट क पॉइंट में फिल स्ट्रेंथ नेट मेरेटिक फिल्स्ट्रेंथ एट पॉइंट पी, एट पॉइंट क्या होगी उसको मैं लखता हूँ मालेजे B2 से लिखूंगा वो क्या होगी देखो, अभी इदा देखो, B तो इदर है और B-दैस इदर है तो मुझे रजल्टेंट चाहिए, रजल्टेंट मा लिजे, यह इस डिरेक्शिन में आएगा, ठीक, एक्स, देखो, इसका मैं कम्पोनेट लोगा, एक डूटी लाइन ऐसे डूट लेता हूँ, अगर मैं इसका कम्पोनेट इदर लेता हूँ, ठीक, बी का कम्पोनेट इदर ठीक है, वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, वो तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, कौन सा कम्पोनेट बजाएगा, इसका कम्पोनेट इदर लोगा, पी एक्स की डिरेक्शिन में, ठीक है, यह कहोगा, बी कोस थीटा, इसका कम्पोनेट इदर लोगा, और देखो बिटुको लिखते हैं वह बाएंपर देखो इसका और इसका दोनों का magnitude same है, तो हमें इसके लिख सकता है, 2b cos theta, ठीक है, 2b cos theta, along direction क्या होगी इसकी, along px, ठीक है, along px, ठीक है, dominate को उनसा अब factor करेगा, b cos theta, ठीक है, यहाँ पर एक मिनट, कोई dominator नहीं करेगा, magnitude same ही आया दिनोंगा, तो दोनों का magnitude same है, तो यदर जो component है, वो component भी दोनों के same ही होगी, ठीक है, जस्ट वो एड़ हो जाएंगे, ठीक है, direction उसकी, px होगी, ठीक है, तो देखो, add करते हैं, लिखते हैं, इसको, b2 क्या होगा, को सब्सक्राइब को त्फी है मिञ टो इब्लीव किल ठीडा हिंत tornado उस्पाइब दे सक्रेट बैदसे में लिख लिए को सब्सक्राइब के लिए को मुझे वाड़ी। धेसा, मैं एंकूरद की लिए हैं इनकी लिएक्टि हैटubenल बाका इसे लिएक्टि फिल्ध के होता500 थिधा क्या होता है को कुछ थिटा पॉस्टो जो होता है वह होता है बेस अपॉन हाइप onze cette Share का स्क्वेरूट ने किया है लिख स्केर लेकर यह आप देखो 2μ0 4π3m divided by can dee skill पर स्केर प्लसल केर पावर एड हो जए देखो बेगर लेड सेम है बीजेस के ऐट है इसकी पाउर वन इसकी ऑउन बाइट प्रों एड करएंगे तो कितना हो जाए ठरी बाइट हो ठीक है और इदर काये गाए एक L ठीक, अबधी दखो इसमें हम इसको एक टो ठीक है यह हमने लिखे है B2 गी और असको लिख लिखिये आ' किदुर हो गई है आग इसको ऐसे लिखंग हुए है अब यह नेक बहुती है क Templek में बिदेज को अबanstरने उक्न सिखे पर आं है और यह two into l ठीक है एम two l के जगह के लिख सकता हूँ नहीं कि मैं चाहूं तो यहां पर इस तरह से इसकी जगह है एक यहां पर capital M लिख सकते हूं इस तरह ठीक है और ऐसे जो मैंने वहां पर आपका B1 जो find किया था देखो यह B1 था यहां पर भी हम उसको replace कर सकते हैं इसको देखो यह 4DL है तो इसमें से कहा करूँगा 2DL into M की जगह क्या लिख दूँगा capital M लिख दूँगा यह B1 हो गया जे B2 होगया इसमें एक case और यहां आड कर सकते हैं कि अगर यह इसमें यह हो सकते है कि if l square is very very less than d square l square बहुत छोटा है यानि कि magnet आपने बहुत छोटा लिया है तो उस case में आप इसको नगलेक्ट कर सकते हो तो क्या होगा b1 की value क्या होजाएगी b1 जो होगा वह होजाएगा mu0 upon 4pi 2m d और निचे यह होगा देखो यह तो cancel होजाएगा यह d square और पूरे का स्क्राइगा d की power 4 d से d cancel होजाएगा mu0 upon 4pi 2m upon d cube ठीक है और ऐसे b2 को replace कर सकते है b2 क्या हो जाएगा दब यह condition लगाएगे b2 में तो यह दो को यह L बहुत छोटा है तो निगलेक्ट कर देगा mu0 upon 4pi और यहां पर है m divided by इसको निगलेक्ट करेंगे बहुत छोटा ही quantity है d square के अंदर add करेंगे बहुत छोटा ही quantity को ठीक है उसे कोई फर्ग नहीं पड़ेगा example वही है जैसे एक लाक में हम एक add करें तो उससे कुछ खास फर्ग नहीं पड़ता तो जैसे यह बहुत छोटी quantity है यहाँ पर लिखेंगे इसको निगलेक्ट कर देंगे तो यह बहुत दी स्केर इसकी पावर 3 by 2 दी स्केर की पावर 3 by 2 करेंगे तो क्या हो टू से टू करेंशल नहीं दी क्यू बचेंगा तो यह आ गया बी टू तो यह था आपका magnetic field strength at a point due to a bar magnet तो यह बीड़ तो यह बावर यह दो विल यह यह